शेकपुरा में भारत बंद के समर्थन में माले रोड पर निकला आज शेकपुरा में किसान के समर्थन में माले के नेताओं ने केंद्र सरकार और बिहार सरकार का पुतला फुका उन्होंने बताया कि दिल्ली बॉर्डर साइद पूरे देश में किशानों के आंदोलन का चार महिना पूरा होने पर सैयुक्त किसान मोर्षय की ओर से भारत बंध का आवाहन किया गया बिहार में विधान सभा में भागपा माले साहित विपक्षी विधायकों की पुलिसिया पिटाई के खिलाप में महागडबंदन ने बिहार बंद में सक्रिय भूमी का निबाने का आवाहन किया इस अफसर पर आज 26 मार्च को शेकपुरा में अखिल भारतियक किसान महासभा और भागपा माले द्वारा पटेल चौक से प्रतिरोध मार्च निकाल कर त्रिमुहानी चौक को एक घंटे के लिए जाम रखा गया इस अफसर पर नेताओं ने बताये कि कौर्पोरेटी परस्त मोधी सरकार किसानों की मांगो को अनसुनी कर रही है आंदोलन के 4 महीने पूरा होने पर भी मन की बात करने वाले मोधी किसानों की बात नहीं सुन रहे उन्होंने कहा कि बिहार में जब से नितीश जी मोदी के साथ आये हैं वे भी मोदी की भाषा बोलने लगे हैं अब वे भी जनता और जीते वे प्रतिनिधियों का दमन कर राज करना चाहते हैं बिहार की जनता इसके विरोध में आजचड़क पर विरोध कर रही है आज के बंदी में भाकपा माले के जिला सचीव विजय कुमार विजय, अखिल भारतिय किसान महासभा के जिला सचीव कमलेश कुमार मानव, एक्टु नेता कमलेश प्रसाद, किसान नेता राजेश कुमार राय, रिश्वनात प्रसाद, शिवनन्दन यादव, राजेंद्र पास्वान, राम कृपाल सिंग, तेतरी देवी, अनीता देवी, मिश्टर मांजी, कृष्ण नंदन चोहान, रीता देवी, रीना कुमारी झाल